हाय गाइस, मैं Captain Bhavesh आपका स्वागत करता हूं आपके अपने The Struggler channel पर। आज हम बात करेंगे कि casting director वो आपको कास्ट कैसे करते हैं। एक casting director की पूरी प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, जो आप लोग को बहुत कंफ्यूजन रहता है कि यार इतनी सारी मूवीज़ बन रही है बट हमें कास्ट नहीं किया जा रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करता हूं कि कहानी कहां से शुरू होती है। सबसे पहले एक director होता है, वो एक casting director को अप्रोच करता है अपनी film की casting करने के लिए। उसके बाद casting director और director के बीच में एक मीटिंग होती है जिसमें वो नरेट करता है, जिसमें director नरेट करता है अपनी स्टोरी एक casting director को कि ये हमारी स्टोरी है, इस स्टोरी में इतने किरदार हैं और इतने किरदार को आपको अरेंज करना है। तो वो काम पूरा casting director करता है। और इसी के साथ एक बार दो बार पूरी मीटिंग होती है और जो हीरो या मेन लीड जो actors रहेंगे वो director ही कंफर्म करते हैं। तो इसके बाद से काम स्टार्ट होता है casting director का। जब casting director director के साथ मीटिंग खत्म करके अपने ऑफिस आता है तब उसका बेसिक काम स्टार्ट होता है आपको casting करने का। तो सबसे पहले casting director उस स्टोरी को एक बार रीड करता है, एक से दो बार वो पूरी स्टोरी को रीड करेगा और फिर वो अपने पॉइंटर्स बनाएंगे कि इस स्टोरी में कितने कैरेक्टर्स हैं। बेसिकली director उनको समझाया रहता है कि इतने कैरेक्टर्स हैं, नब्बे कैरेक्टर हैं, सौ कैरेक्टर्स हैं, दो सौ कैरेक्टर्स हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो सारा डायरेक्टर्स उनको ब्रीफ दिया रहेगा, उसकी एज का भी दिया रहेगा। बट casting director भी यहाँ से अपना पॉइंट ऑफ व्यू लगाता है कि क्या एज है, कितने कैरेक्टर्स हैं। ओके गाइस, उसके बाद फिर casting director का काम और थोड़ा आसान होता है क्योंकि आप लोग उसमें हेल्प करते हो। आप लोग की क्या हेल्प रहती है, जब आप लोग इंट्रो देने जाते हो ना, तो उन्हीं इंट्रोडक्शन वीडियोस में से वो अपने जो कैरेक्टर्स रहते हैं वो ढूंढता है। देखो, हर कैरेक्टर का अपना अपना अलग अलग ब्रीफ होता है। जैसे हर स्टोरी में उनको कभी माता पिता का कैरेक्टर चाहिए, उनको भाई का कैरेक्टर चाहिए, उनको और टाइप के कैरेक्टर चाहिए थोड़ा सा, और ये तो प्राइमरी सेकेंडरी हो गए, और थोड़ा टर्सरी casting में उनको one day two day type वाले actors चाहिए। तो इस टाइप के हर कैरेक्टर के लिए हर एक्टर डिवाइडेड है, या मतलब आप कह सकते हो कि वो उसी तरीके के ही रोल करते हैं। तो इसके लिए casting director क्या करता है, सबका इंट्रो देखता है। अब उसको लगता है कि यार ये लड़का इस कैरेक्टर में जा रहा है, मतलब अगर हमको एक कैरेक्टर चाहिए जिसमें उसकी हाइट पाँच फुट होनी चाहिए और उसकी एज फोर्टी टू फिफ्टी होनी चाहिए, तो अब वो फोर्टी टू फिफ्टी वाला ग्रुप अपना देखेगा, उसमें देखेगा उसकी हाइट, अगर हाइट मैच की तो फिर वो उसका ऑडिशंस मंगाएगा या उसको बुलाएगा कि आप आके एक ऑडिशन दीजिए।
तो ये सारे नियम होते हैं, इसीलिए मैं कहता हूँ कि इंट्रोडक्शन देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इंट्रोडक्शन जब तक नहीं दोगे तब तक आपके चांसेस बहुत कम हो जाएंगे सिलेक्शन के। दूसरा, अब की उसने इंट्रोडक्शन सारे चेक कर लिया, अब उसने सारे शॉर्टलिस्ट कर लिए, उसके जितने भी नब्बे कैरेक्टर्स है उसने सारे शॉर्टलिस्ट कर लिया कि कैरेक्टर के लिए ये ये ऑप्शंस होने चाहिए। और जब casting director अपने ऑप्शंस डायरेक्टर्स को भेजता है तो कम से कम वो एक कैरेक्टर के लिए पाँच से सात ऑप्शंस भेजता है एक एक कैरेक्टर के लिए। उसके बाद जाके director उसको शॉर्टलिस्ट करता है कि हाँ, कि ये ऑप्शन इस कैरेक्टर के लिए परफेक्ट है। जैसे भी प्राइमरी हुए सेकेंडरी कैरेक्टर के लिए director ही कंफर्मेशन देता है, तभी जाके casting director actor को बोलता है कि you are selected for this role. But जो टर्सरी casting होती है, जो वन डे टू डे casting होती है, उसके लिए casting director ही कॉल ले लेता है, वो director तक नहीं भेजता है कि सर ये वन डे टू डे वाला। उसमें casting director को पता है कि यार ये बंदा कर ले जाएगा, वन डे टू डे का मतलब छोटी सी लाइन है, पर ये इसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस है या इसके अंदर इतनी एक्टिंग है कि ये कर ले जाएगा ये कैरेक्टर। ये तो मैं थोड़ा आगे चला गया, बट मैं थोड़ा सा पीछे आता हूँ कि जब वो शॉर्टलिस्ट करता है तो वो जितने भी कैरेक्टर रहते हैं उस मूवी में, उन सारी मूवीज के लिए वो ऑडिशंस लेता है। मैं खुद ये एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, तो मैं ये आपको बता सकता हूँ कि एक एक कैरेक्टर के लिए एक एक ऑडिशंस होते हैं, जितने भी ऑप्शंस रहते हैं उन सब के ऑडिशन होते हैं। उसके बाद होता क्या है कि जब director आपको कंफर्म कर देता है तब आपकी एक वर्कशॉप होती है शूटिंग स्टार्ट होने से पहले। जो भी प्राइमरी और सेकेंडरी कास्ट है उनकी ही वर्कशॉप होती है, और जो टर्सरी casting होती है उनकी एक बार सिर्फ director से बात होती है कि ये कैरेक्टर है, इस टाइप का कैरेक्टर और तुम्हारा काम ये है, वो director ब्रीफ करता है एक बार एक्टर को। Casting director तो ब्रीफ करता ही करता है, बट साथ में director भी ब्रीफ देगा एक बार आप लोग को जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तब। तो इस तरीके से एक casting होती है एक मूवी की। तो इसमें आपको क्या करना है, आपके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है क्योंकि जब आप इंट्रोडक्शन देने जाते हो ना तो सबसे बड़ा खेल उसे इंट्रोडक्शन का होता है। जब आप इंट्रोडक्शन ही अच्छे से नहीं दोगे तो आप सिलेक्शन कैसे अच्छे से होगा आपका। तो इसीलिए जब भी इंट्रोडक्शन देने जाना तो फुल कॉन्फिडेंस से जाना, लगना चाहिए कि बंदा ट्रेंड है, लगना चाहिए कि इसके अंदर कॉन्फिडेंस है कि ये परफॉर्म कर सकता है सौ दो सौ लोग के सामने। आप अगर इंट्रोडक्शन में ही फंबल कर दोगे तो फिर सोच लो कि सेट पे क्या करोगे, जहाँ पे आपको कम से कम पाँच सौ लोग ऐसे देखते रहेंगे तो वहाँ पे तो आपकी वैसे भी हाथ पैर कांपने लगेंगे। तो इसलिए प्रैक्टिस करो सबसे पहले तो आप लोग, ये मैं बताना चाहता हूँ। तो ये कहानी होती casting director की, वो casting कैसे करता है एक कैरेक्टर एक मूवी के लिए। तो मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की, I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अगर नहीं आया होगा तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा, आप लोग की हर प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। तो जब भी आप ऑडिशन देने जा रहे हो या इंट्रो देने जाना है तो ये ज़रूर याद रखना कि कॉन्फिडेंट दिखना है। और ये मेरे को बहुत बाद में क्लिक हुआ, क्योंकि पहले मैं भी जाता था ऑडिशन देने, जब मैं इंट्रो देने जाता था स्टार्टिंग में, तो मुझे लगता था कि यार इतनी मूवीज़ बन रही है, इतनी वेब सीरीज़ बन रही है, एक रोल नहीं है मेरे लिए और ये क्या नियम है। तो फिर मुझे भी नहीं समझ आता, मेरे को नहीं पता था कि यार मेरा इंट्रोडक्शन सही से नहीं हो रहा है, क्योंकि जब मैं इंट्रोडक्शन लेने लगा तो मुझे पता चल गया अरे यार इसने यहाँ पे ये गड़बड़ी कर दी, ये मज़ेदार। और दूसरी बात, जब एक casting director casting करता है तो उसके माइंड में वो कुछ आता है कि यार ये कैरेक्टर इस टाइप का होना चाहिए। तो मुझे ये समझ में आ गया कि यार अभी तक ये कैरेक्टर मेरे टाइप का नहीं आ रहा था, जिस दिन मेरे टाइप का कैरेक्टर आएगा उस दिन मेरे को सिलेक्शन ज़रूर होगा, और अगर मैं अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इसीलिए मेन पॉइंट यही है कि आपको ऑडिशन अच्छे से देना है, इंट्रोडक्शन अच्छे से देना। मैंने तीन चार बार बोल दिया है ये चीज़, इसीलिए बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि यही आपका मेन कोर है। अगर ये अगर आपका मजबूत नहीं होगा तो फिर जान लो आपकी वो होती है ना बिल्डिंग, और बिल्डिंग की नींव ही अगर आपकी कमज़ोर है तो आपकी बिल्डिंग ज़्यादा दिन तक टिकेगी नहीं। तो बस ये आज एक छोटी सी वीडियो की casting director casting कैसे करते थे। आई होप आप लोग को सब कुछ समझ में आ गया। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो और अपने दोस्तों को भेजो कि उन लोगों को भी पता चले कि यार कैसे Casting होती है, और कमेंट करो कि कैसी लगी ये वीडियो, और जाते जाते सब्सक्राइब करो। जय हिंद, जय भारत।